हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रभात पोद्दार और जैसा कि हम जानते हैं कि हम the psychology of money book के पार्ट बाय पार्ट का रिव्यू कर रहे हैं, तो आज हम उसके सेकंड चैप्टर की बात करेंगे जो है luck and risk. Bill Gates जो दुनिया के सबसे अमीर आदमियों में से एक हैं, तो क्या वो स्मार्ट थे या वो लकी थे? तो बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है कि जब Bill Gates तेरह साल के थे 1968 में, तो जिस स्कूल में वो पढ़ने जाते थे उन्नीस सौ अड़सठ में, वहाँ एक कंप्यूटर था। देखिए, उस ज़माने में बहुत कॉमन नहीं था कंप्यूटर होना। 1968 में कॉलेजेस तक में कंप्यूटर नहीं होता था, लेकिन चांस की बात यह है कि उनके स्कूल में था। स्कूल में कंप्यूटर क्यों था? क्योंकि उनके एक फैकल्टी थे, उनको बहुत इंटरेस्ट था कि बच्चों को कंप्यूटर होना चाहिए, और उन्होंने किसी तरीके से जुगाड़ कर करके वो कंप्यूटर अपने स्कूल में इस्टेब्लिश किया था। इंटरेस्टिंग ये है, आठवीं क्लास में थे Bill Gates और तब उनकी दोस्ती वहाँ पॉल एलन से भी हुई थी, वो भी आठवीं क्लास में थे। दुनिया भर में हाई स्कूल में 303 मिलियन बच्चे जाते हैं, 303 मिलियन, जिनमें से 18 मिलियन अमेरिका में पढ़ते हैं और मात्र 300 बच्चे ऐसे थे जो उस स्कूल में गए थे जहाँ पे Bill Gates जाते थे। यानी चांस क्या था कि आप एक ऐसे स्कूल में जाएंगे जहाँ कंप्यूटर होगा, तो one into one million chance था। और उसके आगे उन्होंने, ज़ाहिर सी बात है वो टैलेंटेड थे, उन्होंने टाइम निकाला, उन्होंने उस कंप्यूटर को पढ़ा, पहले से दुनिया से पढ़ने चालू कर दिया और आगे वो बढ़ गए। तो ये कहीं ना कहीं क्या लक का गेम नहीं था कि Bill Gates इतने अमीर आदमी बने। टैलेंट तो था ही, लेकिन टैलेंटेड तो फिर बहुत लोग होते हैं। केंट इवांस, केंट इवान का नाम शायद आपने नहीं सुना होगा, ये भी इस स्कूल के व्यक्ति थे। ये आठवीं क्लास में Bill Gates और पॉल एलन के फ्रेंड थे और इन्होंने भी बहुत कॉम्प्लिकेटेड कंप्यूटर सॉफ्टवेयर बनाया था उस ज़माने में, स्कूल का शेड्यूलिंग सॉफ्टवेयर वगैरह बनाया था। तो ये भी टैलेंटेड तो ये भी थे, लेकिन इनका नाम आपने कभी नहीं सुना होगा क्योंकि अनफॉर्चुनेटली इनकी डेथ हो गई। अगर ये ज़िंदा रहते तो फाउंडिंग मेंबर होते माइक्रोसॉफ्ट के, पॉल एलन और Bill Gates के साथ। लेकिन ये एक माउंटेनियर एक्सपेरिमेंट पे गए थे, पहाड़ चढ़ रहे थे, वहाँ अनफॉर्चुनेटली इनकी डेथ हो गई। अमेरिका में हर साल तीन दर्जन यानी करीबन छत्तीस डेथ्स होती हैं माउंटेन में चढ़ने में, जिसका chance again one by one million है। यानी एक तरफ Bill Gates हैं जो ऐसे स्कूल में पढ़ रहे थे जहाँ पे कंप्यूटर होने का chance one by one million था, ये लक की बात थी। और इसकी जगह केंट इवान एक ऐसे एक्सीडेंट में मारे गए जिसमें मारे जाने का चांस भी वन बाय वन मिलियन था। यानी एक व्यक्ति के फेवर में लक था और एक फेवर एक व्यक्ति के फेवर में शायद रिस्क था।
और जीवन में ऐसा होता है कई बार कि हम लक को और अनलकी होने को कई बार ध्यान नहीं देते कि कोई आदमी शायद इसलिए सफल हो गया क्योंकि वो बहुत लकी था और कोई व्यक्ति सिर्फ इसलिए अनसक्सेसफुल हो गया क्योंकि वो अनलकी था। ऐसा मतलब दोनों ही केस में इसका मतलब ये नहीं कि वो टैलेंटेड थे या नहीं थे। तो Bill Gates was lucky and Cat Kent Evans was unlucky. तो हमको लगता है इस प्रकार की किताबें पढ़ते हैं हम जब तो नई नई चीज़ें हमको सीखने को मिलती है। तो अगले वीडियो में इसके आगे की स्टोरी हम जारी रखेंगे इस किताब की। कोई और किताब आप चाहते हैं जिनका हम रिव्यू बनाए तो बताइएगा ज़रूर। मिलते हैं अगले वीडियो में।